नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का up on the wheels YouTube channel पर। मेरा नाम है संगम कुमार सिंह और अभी मैं हूं पतंजलि के योगपीठ फेज़ टू में और यहां मैं आया हूं अपनी मां और मौसी के साथ उनका इलाज कराने। तो मैं यहां शेयर करूंगा अपना एक्सपीरियंस। मुझे यहां आए हुए करीब सात दिन हो गए हैं और अभी मैं और पाँच छः दिन रुकने वाला हूँ यहाँ पे। तो मैं ये एक्सपीरियंस शेयर करूँगा कि कैसा रहा यहाँ पे अभी तक का इलाज और कैसा लग रहा है उन लोगों को यहाँ पे इलाज कराकर। और मैंने बहुत सारे और पेशेंट से बात किया है कि उन लोगों को यहाँ पे कैसा लग रहा है। तो पतंजलि योगपीठ एक बहुत बड़ा संस्था है यहाँ पे हरिद्वार में। तो अभी आप देख सकते हो ये इनका रेसिडेंशियल बिल्डिंग है। अभी हम है फेज़ टू में, तो अभी हम है योगपीठ में। और योगपीठ और योगग्राम यहाँ पे दो ऐसी जगह है जहाँ पे इलाज होता है। तो योगपीठ जो है ये काफ़ी रिजनेबल रेट पे यहाँ पे इलाज होता है और योगग्राम जो है वहाँ पे आपको पहले से बुकिंग करना होता है, पेमेंट करना होता है, उसके बाद आप वहाँ जाते हो। तो अभी जो आप ये वीडियो देख रहे हो ये है पतंजलि yogapith phase 2 का। और यहाँ पे इलाज नहीं होता, यहाँ बेसिकली लोग रहते हैं। और यहाँ पे जो पतंजलि योगपीठ phase 1 है, जो यहाँ की मेन बिल्डिंग है, वहाँ पे हॉस्पिटल भी है, वहाँ इलाज होता है। तो यहाँ पे पंचकर्मा होता है, षष्टकर्म होता है, आँखों का भी इलाज होता है, सर्जरी भी होता है। तो वो सारी जो डिटेल है इस वीडियो में हम बात करेंगे। तो अभी जो मैं ये ऑडियो रिकॉर्ड कर रहा हूँ ये मैं अभी पतंजलि के कैंपस में बैठकर कर रहा हूँ और इसमें आपको पंछियों की चहकने की आवाज़ आ रही होगी। तो यहाँ पे जो कैंपस है बहुत ग्रीन है, लोग यहाँ पे काफ़ी अच्छे से रह रहे हैं क्योंकि सात आठ दिन हो गया मुझे यहाँ रहते हुए और देखते हुए। तो आप ये देख लो ये कैंपस कितना बड़ा है। ये बेसिकली पूरा का पूरा फ़ेज़ टू है और यहाँ से हम फ़ेज़ वन जा रहे हैं जो कि यहाँ से 500 मीटर की दूरी पर है। वहाँ अभी हमें रूम नहीं मिला था तो वहाँ का भी मैं आपको दिखा देता हूँ। वहाँ आईपीडी है, वहाँ पे भी लोग रहते हैं जिनको डॉक्टर ने भर्ती कर लिया और जिनको आईपीडी में रहने का अनुमति मिल गई तो आराम से फ़ेज़ वन में भी रह सकते हैं। तो अभी हम जा रहे हैं फ़ेज़ वन। ये है फ़ेज़ वन और यहाँ पे आपका पंचकर्म षष्टकर्म जो भी होता है वो सारे इलाज यहीं पे होते हैं। डॉक्टर से जो आपको परामर्श लेना है यहीं पे होता है। तो ये है इसका पार्किंग। जैसे ही आप योगपीठ वन में एंटर करोगे मेन बिल्डिंग में, ये आपको बड़ा सा झंडा दिखेगा भारत का और उसके बाद ये है इसका मेन बिल्डिंग। ये जो आप मेन बिल्डिंग देख रहे हो इसका नाम है सद्भावना और ऊपर जो आपको गाड़ी दिख रही है इसमें आज आचार्य बालकृष्ण आए हैं। तो अंदर जाने से पहले एक बार बाहर का देख लेते हैं बाहर कैसा है। तो ये सामने मेगा मार्ट है, इसमें सारे आपको दवाइयाँ और कपड़े वपड़े मिलते हैं। और इस साइड है मेन गेट, यहाँ पे है पार्किंग और आपको इस साइड और आगे बढ़ोगे तो एटीएम भी मिल जाएगा अंदर ही। तो ये है इस बिल्डिंग का मेन एंट्री गेट। यहाँ पर आपको एक बड़ा सा लेटर में लिखा मिल जाएगा पतंजलि आयुर्वेदा हॉस्पिटल। जैसे ही आप मेन गेट से इंटर करोगे तो आपको भगवान विष्णु की प्रतिमा मिलेगी जो कि दाहिने हाथ साइड है और इस साइड है इंफॉर्मेशन सेंटर। इंफॉर्मेशन डेस्क के बाद आपको ये मेन हॉल मिलता है। यहाँ पे विभिन्न विभाग के डिफरेंट डिफरेंट डॉक्टर आपको यहाँ मिल जाएंगे। तो ये है ओपीडी वन, आपको एक साइड ओपीडी टू मिलेगा। जैसे ही आप आते हो यहाँ पे एक फॉर्म भरना पड़ता है। फॉर्म भर के आप यहाँ पे सबमिट करोगे। इसके बाद आपको बताएंगे कि आपको किस डॉक्टर के पास जाना है, संबंधित डॉक्टर के पास आपको भेज देंगे। यह है फॉर्म, इसको आप भरकर ओपीडी में जमा कर दो। ओपीडी में फॉर्म जमा करने के बाद आपको एक डिफरेंट पर्चा मिलेगा जिसको लेकर आपको डॉक्टर के पास जाना है। डॉक्टर आपकी प्रॉब्लम सुनने के बाद या तो आपको मेडिसिन लिखेंगे या आपको कोई जांच भी लिख सकते हैं या आपको पंचकर्मा या षष्टकर्म के लिए भेज सकते हैं। और अगर आप यहाँ बिना आरटीपीसीआर टेस्ट के आ रहे हैं तो आपका यहाँ पे एक आरटीपीसीआर टेस्ट भी होता है। पतंजलि योगपीठ में आपको किसी भी विभाग के डॉक्टर से मिलना है तो उसका कोई भी चार्ज नहीं लगता। तो ये है पंचकर्म विभाग का बिलिंग काउंटर और रिसेप्शन। मेरी माँ को डॉक्टर ने यहाँ पे पंचकर्म के लिए भेजा है और पाँच दिन के लिए भेजा था। उसके बाद डॉक्टर से मिलने के बाद डॉक्टर ने हमें और एक्सटेंड किया है पाँच दिन के लिए। ये जो पंचकर्म बिल्डिंग है मेन बिल्डिंग से इस रास्ता के द्वारा कनेक्टेड है और यहाँ का एक मैं सैटेलाइट इमेज लगा देता हूँ जिसके द्वारा आप समझ सकते हैं ये बिल्डिंग पूरी कैसी है। पंचकर्म के ऊपर ही योग और षष्टकर्म का विभाग है और ये सारे बिल्डिंग एक दूसरे से इंटरकनेक्टेड है, सारे विभाग एक दूसरे से इंटरकनेक्टेड है और रास्ते में आपको कुछ ऐसी फूल पौधे भी मिल जाएंगे। तो यहाँ का जो मेन बिल्डिंग है उसका नाम है सद्भावना, जो कि षष्टकर्म, पंचकर्म, आईपीडी, आईपीडी जहाँ पे लोग रहते हैं वो सब एक दूसरे से इंटरकनेक्टेड है। ये है फर्स्ट फ्लोर सद्भावना का। यहाँ पे है लाइब्रेरी। ये आईपीडी जाने का रास्ता मेन भवन से। तो आईपीडी के पास दो बिल्डिंग है, एक है तपस्या और संपर्ण। तो यहाँ पे कभी-कभी जगह फुल हो जाता है जिसके कारण आपको रहना पड़ता है फेज़ टू में, जहाँ अभी हम लोग रह रहे हैं। तो उसका भी इंफॉर्मेशन मैं पूरा इसी वीडियो में देने वाला हूँ। इन सारे बिल्डिंगों के अलावा यहाँ पे ये बिल्डिंग जो है ये है अन्नपूर्णा। ये कैंटीन है यहाँ का। यहाँ पे आप आकर खाना पीना कर सकते हो। रात के आठ बजे तक ये खुला रहता है। तो यहाँ पे जो कैंटीन है वो है दो फ्लोर का। नीचे आपको नाश्ता का सब चीज़ मिल जाता है और ऊपर होता है खाना। यह है सेकंड फ्लोर और यहाँ पे कुछ इस टाइप का अरेंजमेंट है, सीटिंग अरेंजमेंट काफ़ी है सीटिंग अरेंजमेंट यहाँ पर। यह दाना पानी भोजनालय, यहाँ का मेन किचन। तो आप देख सकते हो कुछ ऐसा है ये अन्नपूर्णा कैंटीन दाना पानी। यहाँ पर बनता है देसी घी में जलेबी, जो कि बहुत बढ़िया स्वाद है इसका। अगर आपको शुगर ना हो यहाँ पे आप आते हो तो इसको एक बार ज़रूर ट्राई करना। तो यहाँ अटेंडेंट बेसिकली आकर खाते हैं, पेशेंट के लिए तो बिल्कुल सादा खाना होता है यहाँ। हरिद्वार में यहाँ पे पतंजलि के पास बहुत कुछ है, उन सब के बारे में बात करेंगे। इतने दिनों बिताने के बाद बहुत कुछ जानने को मिला है। तो पहले आयुर्वेदा के जनक के बारे में जान लेते हैं, फाउंडिंग फादर ऑफ आयुर्वेदा। ये है धन्वंतरि।
यहाँ पे इनकी एक प्रतिमा बनी हुई है। यह है इनकी प्रतिमा और इनके बारे में कुछ लिखा हुआ है। ये प्रतिमा जैसे ही आप मेन बिल्डिंग से निकलते हो तो राइट हैंड साइड को पड़ेगा। तो ये है प्रतिमा और इस साइड है मेन बिल्डिंग। प्रतिमा के चारों तरफ पानी है और उन पानियों में मछलियाँ भी हैं, बड़ी-बड़ी भी मछली हैं। मेन बिल्डिंग के बाहर ही है नौग्रह वाटिका। नौग्रह वाटिका से जो रिलेटेड पेड़ है उस नौ पेड़ यहाँ पे हैं। सद्भावना बिल्डिंग के बिल्कुल सामने ही यहाँ पे दो प्रतिमा है। यह है महर्षि चरक की प्रतिमा और यह है महर्षि पतंजलि की प्रतिमा, जिनके नाम पे इस पूरे संस्था का नाम है। तो अब बात कर लेते हैं पतंजलि के पास इनके अलावा और क्या-क्या है। तो ये है आचार्य कुलम। आचार्य कुलम का मैं पर्पस नहीं जानता, लेकिन यह है आचार्य कुलम। और ये है पतंजलि विश्वविद्यालय। ये ऑडिटोरियम है विश्वविद्यालय, इसके बगल वाला बिल्डिंग है। तो ये बिल्डिंग है यूनिवर्सिटी ऑफ पतंजलि। इसके पीछे भी काफ़ी बड़ा है जो कि कैमरा में दिख नहीं पा रहा। ये एक और बिल्डिंग है पतंजलि का। ये है पतंजलि का रिसर्च इंस्टीट्यूट। यहाँ पे पतंजलि शोध करती है। हाल के एक इंटरव्यू में आचार्य बालकृष्णा ने बताया था कि पतंजलि के पास वर्ल्ड क्लास की साइंटिस्ट और वर्ल्ड क्लास का मशीनरी भी है। इस वीडियो में मैंने पतंजलि का वही बिल्डिंग दिखाया जो कि पतंजलि योगपीठ के आसपास का है। बाकी पतंजलि के पास अभी बहुत सारी बिल्डिंगें हैं और बहुत सारे रिसर्च के विंग हैं। तो अब बात कर लेते हैं पतंजलि का फ़ेज़ टू के बारे में, जहां अभी हम लोग रह रहे हैं या जिसे भी पतंजलि फ़ेज़ वन में आईपीडी में जगह नहीं मिलता वो यहाँ आके फ़ेज़ टू में रहता है। तो अभी हम लोग फ़ेज़ टू में ही हैं। हम बेसिकली कार से आए हैं, तो यहाँ से फ़ेज़ वन से फ़ेज़ टू आना जाना काफ़ी ईजी हो जाता है। और अगर आप फ़ेज़ टू में रह रहे हो तो यहाँ पे रूम्स भी काफ़ी अच्छे हैं। मैं आपको रूम भी दिखा देता हूँ। और ये है पतंजलि फ़ेज़ टू का पूरा कैंपस। कैंपस काफ़ी बड़ा है, जो मैं आपको पहले शुरुआत में दिखाया था वो पूरा कैंपस यहीं का है।
शाम
का वक्त हो रहा है, यहाँ पे काफ़ी लोग बाहर आ चुके हैं, योग कर रहे हैं। कुछ ऐसा है अभी यहाँ शाम का माहौल, क्योंकि जो भी पेशेंट है उनके साथ कोई ना कोई अटेंडेंट रहता ही रहता है, तो फैमिली सी गैदरिंग होती है। लोग यहाँ आपका बाहर योग करते हैं, शाम का टाइम बिताते हैं। तो अब मैं आपको रूम दिखा देता हूँ।
कुछ ऐसा है रूम। ये दो बेड मिल जाते हैं आपको एक रूम में, एक सोफा चेयर, एक उधर चेयर मिल जाता है, टीवी भी मिल जाता है आपको। इस साइड आपको कपड़े रखने के लिए अलमारी मिल जाती है। रूम काफ़ी अच्छा है, नीट एंड क्लीन है। दो दिन में एक बार लोग साफ़ करने आते हैं। एसी भी है आपके रूम में। रूम काफ़ी अच्छा है। वॉशरूम आपको वेस्टर्न मिल जाता है।
पिल्लों पर पतंजलि योगपीठ लिखा हुआ आता है। और एक दिन का मैं आपको खाना दिखा देता हूँ ताकि आपको समझ में आ जाए खाना क्या मिलता है। एक कैंटीन आपको फ़ेज़ टू में भी मिल जाता है, इसका नाम प्रसादम है।
तो यहाँ से व्हील चेयर ले जाने का रास्ता बनाया हुआ है और एक आम सीढ़ी सा भी है, तो दोनों है। पेशेंट के हिसाब से भी एक रास्ता आपको मिल जाता है, लिफ्ट भी मिल जाता है आपको सारे बिल्डिंग में।
इस वीडियो को यहीं तक रखते हैं। बाकी आपको किसी भी चीज़ की जानकारी चाहिए होगा, जैसे कि शंख प्रक्षालन, कुंजल क्रिया, षष्टकर्म, पंचकर्म, तो आप कमेंट में पूछ सकते हो, मैं उसके बारे में आपको इन्फॉर्मेशन दूंगा। वैसे तो मैं ट्रैवल ब्लॉगर हूँ, ज़्यादातर वीडियो मैं ट्रैवल या कार के ऊपर बनाता हूँ, बट अभी मैं माँ को लेकर आया था तो यहाँ पतंजलि के बारे में नेट पे इन्फॉर्मेशन काफ़ी कम है, तो मैं सोचा कि एक अच्छा सा इन्फॉर्मेटिव वीडियो बनाता हूँ। तो आप ज़रूर बताना ये वीडियो आपको कैसा लगा। यहाँ तक वीडियो देखने के लिए आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद।